हाय दोस्तों, मैं मनोज सर। देखिए दोस्तों, आज घटना चक्र की सीरीज जो चल रही है तो सामान्य भूगोल सामान्य भूगोल में आज का टॉपिक है भारत के राज्य केंद्र शासित प्रदेश। तो इस महीने में पेट का exam होने जा रहा है, तो पेट के अभ्यर्थियों से मेरा अनुरोध है कि आज का जो टॉपिक है वो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ऐसे इस टॉपिक से पीसीएस में भी और आर ओ आर ओ और आपका exam APS, high court R O R O से भी क्वेश्चन आएगा दोस्तों, इसलिए वो लोग भी देखते रहें। तो देखिए दोस्तों, पहले मैं मैप में आ जाता हूं दोस्तों। तो मैप में देखिए आज का जो टॉपिक है दोस्तों, मैंने बताया था कि ये उत्तर भारत है दोस्तों और ये दक्षिण भारत है, फिर इसके बाद ये क्या है दोस्तों, पश्चिम भारत है, और ये क्या है, पूर्वोत्तर भारत है। तो जो आज का टॉपिक है दोस्तों, इसमें कितने राज्य हैं, कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं, कौन सा राज्य मतलब किस राज्य से जुड़ा हुआ है, उस राज्य की राजधानी पूछेगा दोस्तों। तो इस टॉपिक से जो जो क्वेश्चन पूछेगा दोस्तों, मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ कि जो आज का टॉपिक है, कौन सा राज्य किस राज्य से जुड़ा हुआ है और कौन सा रा, किस राज्य की रा, कौन से किसी आ, कौन से राज्य की राजधानी के बारे में पूछेगा दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, 26 जनवरी 2020 में कुल कितने मतलब कि दोस्तों मतलब कि आपके राज्य हैं, 28 राज्य हैं, और कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं दोस्तों, 8। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और हर भारत के हर नागरिक को जानना चाहिए कि कितने मतलब कि हमारे देश में राज्य हैं और कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं। ठीक है, जो चाहे कंपटीशन की तैयारी कर रहा है, चाहे कंपटीशन की तैयारी नहीं कर रहा है दोस्तों, उसे भी मालूम होना चाहिए कि भारत में कुल कितने राज्य हैं, कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं। ठीक है दोस्तों, तो भारत में कुल कितने राज्य हैं, आठ राज्य, सॉरी ट्वेंटी एट राज्य हैं और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, भारत की राजधानी कहाँ है, नई दिल्ली है दोस्तों। भारत की राजधानी कहाँ है, नई दिल्ली है। तो वर्तमान में देखिए दोस्तों, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में दिल्ली के अतिरिक्त हरियाणा उपक्षेत्र के तहत फरीदाबाद, गुरुग्राम, मेवात, रोहतक, सोनीपत, रेवाड़ी, झंझर, पानीपत और पलवल, भिवानी, महेंद्रगढ़, जींद, करनाल जिले, उत्तर प्रदेश के उप क्षेत्र के तहत मेरठ, गाजियाबाद, हापुड़, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर और मुजफ्फरनगर, शामली एवं बागपत जिले, राजस्थान के उप क्षेत्र जैसे अलवर हो गए हैं, भरतपुर जिले शामिल हैं। तो भारत सरकार की गृह मंत्रालय के महापंजीयन कार्यालय के अनुसार क्षेत्रफल की दृष्टि से, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्षेत्रफल की दृष्टि से पांच बड़े राज्य कौन कौन हैं? तो अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछेगा तो राजस्थान पहले नंबर पे है, दूसरे नंबर पे मध्य प्रदेश है, तीसरे नंबर पे महाराष्ट्र, चौथे नंबर पे आपका उत्तर प्रदेश है दोस्तों। ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टि से पांच बड़े राज्य पूछ सकता है दोस्तों। तो पहले नंबर पे कौन है, राजस्थान, दूसरे नंबर पे मध्य प्रदेश, तीसरे पर महाराष्ट्र, चौथे पर क्या है दोस्तों, उत्तर प्रदेश है। अब देखिए दोस्तों, उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श करने वाले कुल कितने राज्य हैं? ठीक है, तो आठ राज्य हैं दोस्तों। उत्तर प्रदेश की, उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा को स्पर्श करने वाले कुल आठ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश है, जो इस प्रकार है। देखिए कौन कौन उत्तर प्रदेश को टच करते हैं। हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, उत्तराखंड और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली भी है। आप देखिए मध्य प्रदेश की सीमा वर्तमान में पाँच राज्यों से जुड़ी है। मध्य प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से जुड़ी है, तो मैं आपको एटलस में दिखा दे रहा हूं। देखिए दोस्तों, ये मध्य प्रदेश है। एटलस में देखिए कि मध्य प्रदेश किस किस राज्य से जुड़ा हुआ है। तो मध्य प्रदेश देखिए इधर गुजरात से जुड़ा हुआ है, इधर राजस्थान से जुड़ा हुआ है, इधर उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ है, इधर महाराष्ट्र से जुड़ा हुआ है और इधर दोस्तों छत्तीसगढ़ से जुड़ा हुआ है। ठीक है दोस्तों, फिर इसके बाद देखिए अब यहाँ पर मैं दिखा दे रहा हूँ कि पाँच राज्यों से गुजरात से जुड़ा हुआ है, राजस्थान से, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र से लगी हुई है। मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है दोस्तों? भोपाल है। मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल है। अभी एम पी पी सी एस का फॉर्म आया दोस्तों, इसलिए आ, मेरे वीडियो को देखते रहिए जो एम पी पी सी एस देने वाले हैं। इसी के बारे में बताया था कर्क रेखा दोस्तों, मैंने आप लोगों को कर्क रेखा के बारे में बताया था कि कर्क रेखा किसे कहते हैं। तो देखिए बार बार मैं आप लोगों को बीच में बताता हूँ कॉन्सेप्ट कि देखिए कर्क रेखा, ठीक है दोस्तों। तो देखिए कर्क रेखा किसे कहते हैं, ये आपकी पृथ्वी हो गई दोस्तों, ठीक। इसके बीच से जो रेखा होके जाती है इसको हम जीरो डिग्री कहते हैं। इसको क्या कहेंगे? Zero degree. इसको हम लोग बोलेंगे भूमध्य रेखा। इसको क्या बोलेंगे दोस्तों? भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा नहीं लिख कर आएगा तो क्या लिख के आएगा? विषुवत रेखा आएगा। इसको याद रखिएगा, विषुवत रेखा। ठीक है दोस्तों। इसके बाद देखिए जो ये, अब देखिए इसको उत्तरी गोलार्ध बोलेंगे। इसको क्या बोलेंगे? उत्तरी गोलार्ध। याद रखिएगा, इसको उत्तरी गोलार्ध बोलेंगे। इसको क्या बोलेंगे? उत्तरी गोलार्ध। और इसको क्या बोलेंगे दोस्तों? दक्षिणी गोलार्ध बोलेंगे। इसको क्या बोलेंगे हम लोग? दक्षिणी गोलार्ध बोलेंगे दोस्तों, दक्षिणी गोलार्ध। आप देखिए उत्तर, उत्तरी गोलार्ध में जो साढ़े तेईस डिग्री है, साढ़े तेईस डिग्री उत्तर, साढ़े तेईस डिग्री उत्तर को हम लोग कर्क रेखा बोलेंगे। क्या बोलेंगे दोस्तों? कर्क रेखा बोलेंगे, ठीक है। और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण को हम लोग क्या बोलेंगे दोस्तों? साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण को हम लोग बोलेंगे मकर रेखा। क्या बोलेंगे? मकर रेखा। ठीक है दोस्तों, मकर रेखा बोलेंगे। अब देखिए दोस्तों, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन पूछेगा कि मैप है कि कर्क रेखा से कितने राज्य होके गुजरते हैं, इस पे क्वेश्चन आना ही आना है दोस्तों। कई बार exam में पूछा है, पीसीएस में भी कई बार पूछा है। तो देखिए कर्क रेखा, यही कर्क रेखा है जो भारत के बीचों बीच से होके जाती है। तो देखिए गुजरात है दोस्तों, फिर इसके बाद क्या है, गुजरात के बाद देखिए राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश के बाद देखिए दोस्तों क्या है, आ, उत्तर प्रदेश भी है, सॉरी उत्तर प्रदेश नहीं है दोस्तों, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो देखिए अब यहाँ पर मैंने आपको बताने जा रहा था कि उत्तरी अक्षांश पे कर्क रेखा दक्षिण में स्थित है, ठीक है ना। आंध्र प्रदेश पुनर्गठन 2014 के अनुसार आंध्र प्रदेश की सीमाएँ देखिए किससे लगती है। आंध्र प्रदेश, तो देखिए आंध्र प्रदेश की सीमा किससे किससे लगती है, यह है आंध्र प्रदेश दोस्तों। तो तमिलनाडु से लगती है, कर्नाटक से लगती है, तेलंगाना से लगती है। फिर देखिए आंध्र प्रदेश किससे लगती है, छत्तीसगढ़ से लगती है, फिर उड़ीसा से लगती है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो इस बार आप लोग क्या करिएगा कि इसको देख लीजिएगा दोस्तों। अब हम सीधा एमसीक्यू क्वेश्चन में आएंगे दोस्तों। में पहला है कि लातूर किस प्रांत में है, लातूर, ठीक है ना। आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश। तो देखिए दोस्तों लातूर किस प्रांत में है, महाराष्ट्र में है। किसमें है दोस्तों, महाराष्ट्र में। विदर्भ में एक प्रादेशिक नाम है, भारत में यह कहाँ है? तो देखिए दोस्तों गुजरात का अंग, महाराष्ट्र का अंग, मध्य प्रदेश का अंग, उड़ीसा का अंग, तो इसमें क्या सही है, महाराष्ट्र का अंग। पाट अंचल अवस्थित है, पाट पाट अंचल अवस्थित है बिहार में, झारखंड में, मध्य प्रदेश में, मेघालय में, तो कहाँ है दोस्तों, झारखंड में। अगला देखिए दोस्तों झुमरी तलैया, झुमरी तलैया एक गाना भी गाया गया है दोस्तों। तो झुमरी तलैया किस राज्य में स्थित है? तो बिहार में, झारखंड में, उड़ीसा में, पश्चिम बंगाल में। तो झुमरी तलैया दोस्तों आपका झारखंड में है, ठीक है। भारत के निम्नलिखित राज्यों में किसे भारत का कोहिनूर कहा जाता है? Very very important. Bharat के निम्नलिखित राज्यों में किसे भारत का कोहिनूर कहा जाता है दोस्तों? तो देखिए आंध्र प्रदेश, केरल, मध्य प्रदेश, राजस्थान। तो आंध्र प्रदेश को कोहिनूर कहा जाता है। कोहिनूर क्यों कहा जाता है? आंध्र प्रदेश में कोल्लूर की खान से ही विश्व प्रसिद्ध हीरा प्राप्त होता है, इसी कारण इस राज्य को हम लोग भारत का कोहिनूर कहते हैं। मणिपुर का अधिकांश धरातल कैसा है दोस्तों? देखिए मैदानी है, पठारी है, दलदली है, पर्वतीय है। तो किस प्रकार का है दोस्तों? पर्वतीय है। मणिपुर में कुछ लोग लटकी हुई गाद से बंधे अपतृण और सड़ती वनस्पति के तैरते हुए द्वीपों पर बने हुए मकानों पे रहते हैं। इन द्वीपों को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों? फूमडी कहते हैं। फूमडी क्या कहते हैं दोस्तों? फूमडी, ठीक है दोस्तों। अब देखिए भारत के किस राज्य को सिलिकॉन स्टेट कहते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है दोस्तों। सिलिकॉन स्टेट गोवा, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल। तो कर्नाटक को हम लोग क्या, क्या बोलते हैं? सिलिकॉन स्टेट बोलते हैं दोस्तों। कहा जाता है कि भारत में सिलिकॉन वैली कहाँ स्थित है? तो देखिए कर्नाटक में ही बेंगलोर पड़ता है। तो देखिए बेंगलोर दिया है, चेन्नई दिया है, कोलकाता दिया है, हैदराबाद। तो क्या करेंगे? बेंगलोर सही है दोस्तों। अगला देखिए निम्नलिखित में से सुमेलित करिए दोस्तों, कौन सा सुमेलित है? तो देखिए औरंगाबाद आंध्र प्रदेश में गलत है दोस्तों, औरंगाबाद महाराष्ट्र में पड़ता है दोस्तों। पालनपुर, पालनपुर गुजरात में है, तो ये सही है दोस्तों। हुबली, हुबली महाराष्ट्र में नहीं है, हुबली कहाँ है? कर्नाटक में है। अभी मैंने बताया था कि यहीं पे भारत का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म है। आज मैंने करंट में आप लोग को बताया था दोस्तों। तो हुबली कहाँ पड़ता है? कर्नाटक में पड़ेगा। गुंटूर कहाँ पड़ेगा? उड़ीसा में नहीं पड़ेगा, आंध्र प्रदेश में। फिर से मैं इसको रिपीट कर दे रहा हूँ। औरंगाबाद आपका महाराष्ट्र में पड़ेगा, पालनपुर कहाँ पड़ेगा? गुजरात में। हुबली कहाँ पड़ेगा? कर्नाटक में। और गुंटूर कहाँ पड़ेगा? आंध्र प्रदेश में। अगला देखिए दोस्तों, इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ का मैदान सही है दोस्तों। झारखंड छोटा नागपुर पठार सही है दोस्तों। महाराष्ट्र वृष्टि छाया प्रदेश, महाराष्ट्र को हम लोग वृष्टि छाया प्रदेश भी बोलते हैं। तो देखिए आंध्र प्रदेश मलनाड में नहीं है, मलनाड कहाँ है? कर्नाटक का एक पहाड़ी प्रदेश है जो घने जंगलों से आच्छादित है, ठीक है। तो मलनाड कर्नाटक का क्षेत्र है, न कि आंध्र प्रदेश का है दोस्तों, ठीक है। इसके बाद देखिए दोस्तों, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में नहीं सम्मिलित है। राष्ट्रीय राजधानी में कौन सम्मिलित नहीं है? देखिए हरियाणा का भाग, पंजाब का भाग, राजस्थान का भाग, उत्तर प्रदेश का भाग। तो पंजाब का भाग नहीं है दोस्तों। यदि कोई पश्चिम से पूर्व की ओर यात्रा करे तो नीचे दिए गए विकल्पों में से मिलने वाले चार नगरों का सही क्रम बताइए दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, राजकोट और बड़ोदरा, खड़गपुर, बिलासपुर, बीकानेर, अलीगढ़, दरभंगा, नौगांव और सी में क्या है? इंदौर, राउरकेला, अगरतला, जमशेदपुर, नासिक, औरंगाबाद, बहरामपुर, नांदेड़। तो देखिए दोस्तों इसमें क्या सही है? तो देखिए इसमें सही है बीकानेर, ठीक है, अलीगढ़, दरभंगा, नौगांव सही है दोस्तों। इसके बाद देखिए दोस्तों, निम्न में से कौन सा वाक्य सही है? मध्य प्रदेश की सीमा सात राज्यों से लगती है, सही है, सही है दोस्तों। भोपाल कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है, गलत है दोस्तों। पंजाब राज्य की सीमा कभी कभी भी जम्मू कश्मीर से नहीं मिलती है, ये भी गलत है दोस्तों। अरुणाचल प्रदेश में कोई राष्ट्र पार्क नहीं है, तो इसमें कौन सही है दोस्तों? मध्य प्रदेश की सीमा सात राज्यों से लगी है। अगला देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से <clears throat> आरोही क्रम में करने के लिए कहा है दोस्तों, आंध्र प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। तो देखिए इसमें कौन सही है दोस्तों? तो इसमें देखिए मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के बाद आंध्र प्रदेश, इसके बाद बिहार है दोस्तों। निम्नलिखित राज्यों में किसका क्षेत्रफल सबसे कम है दोस्तों? आंध्र प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक, तमिलनाडु। तो आ, सबसे कम मतलब क्षेत्रफल किसका है? तमिलनाडु का है दोस्तों। अगला देखिए, भारत के समस्त राज्यों में क्षेत्रफल उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो देखिए उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल में पहला, दूसरा, तीसरा, तो चौथा स्थान है। पहले पे कौन है? राजस्थान, दूसरे पे मध्य प्रदेश, तीसरे पे महाराष्ट्र, चौथे पे उत्तर प्रदेश है दोस्तों, ठीक है। भारत के निम्नलिखित राज्यों में कौन सी जनसंख्या के दृष्टि से द्वितीय एवं क्षेत्रफल की दृष्टि से तृतीय स्थान पे है? तो देखिए उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महा आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र। तो देखिए दोस्तों इसमें क्या सही है? 2011 की जनगणना के अनुसार महाराष्ट्र जनसंख्या की दृष्टि से द्वितीय स्थान है और क्षेत्रफल की दृष्टि क्षेत्रफल की दृष्टि से तृतीय स्थान है दोस्तों, ठीक है। भारत का लगभग तीस प्रतिशत क्षेत्र तीन राज्यों में समाहित है। ये तीन राज्य कौन कौन है दोस्तों? देखिए राजस्थान, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश एवं उत्तर प्रदेश। तो इसमें कौन सा ही है दोस्तों? राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र है दोस्तों।
क्षेत्रफल के क्रम में भारत के तीन बड़े राज्य बताइए। राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान। तो इसमें कौन सही है दोस्तों? राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। अगला देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में भारत के राज्यों का उल्लेख क्षेत्रफल के आरोही क्रम में बताइए। ठीक है दोस्तों, उत्तरा उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, झारखंड, छत्तीसगढ़। तो इसमें सही क्या है दोस्तों? छत्तीसगढ़, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड। तो छत्तीसगढ़, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड दोस्तों। ठीक है दोस्तों, भारत के निम्नलिखित राज्यों को उनके भौगोलिक क्षेत्रों के घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए दोस्तों। राजस्थान, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, कर्नाटक। तो इसमें देखिए पहले स्थान पे क्या है? राजस्थान, इसके बाद महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु है दोस्तों। निम्न में कौन सा राज्य राज्य क्षेत्रफल में सबसे छोटा है दोस्तों? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड सबसे छोटा है। तो देखिए उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तराखंड। भारत में जनसंख्या के अनुसार तीसरा और क्षेत्रफल में बारहवां राज्य किसका है दोस्तों? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, बिहार। किसका है? बिहार का है दोस्तों। अगला देखिए दोस्तों, असम में असम कुल मिलाकर कितने राज्य केंद्र शासित प्रदेश से घिरा हुआ है दोस्तों? सात। असम सात राज्य की सीमाओं से कुल सात राज्यों से घिरा है। छत्तीसगढ़ की उभय उभयनिष्ठ नहीं है दोस्तों, महाराष्ट्र के साथ, बिहार के साथ, उड़ीसा के साथ, आंध्र प्रदेश के साथ। तो किसके साथ नहीं है दोस्तों? बिहार के साथ है। निम्नलिखित नगरों में मध्य माध्य समुद्र तल से किसकी ऊंचाई अधिकतम है? तो वो बंगलुरु, दिल्ली, जोधपुर, नागपुर। तो बंगलुरु का ही दोस्तों। अगला देखिए दोस्तों, अब इसमें देखिए कौन सा राज्य उत्तर पूर्वी राज्यों की सात बहनों का भाग नहीं है? सात बहनों का भाग नहीं है तो मेघालय है, पश्चिम बंगाल है, अरुणाचल प्रदेश है, त्रिपुरा है। तो पश्चिम बंगाल क्या है? सात बहनों का भाग नहीं है। तो सात बहनों के देखिए सात बहन किसको किसको कहते हैं दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश को कहते हैं, असम को कहते हैं, मेघालय को कहते हैं, मणिपुर को कहते हैं, मिजोरम को, नागालैंड को, त्रिपुरा को कहते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अगला देखिए देश के किस प्रदेश में सबसे अधिक जिले हैं दोस्तों? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो इसमें किस किसको टिक करना है? उत्तर प्रदेश। भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से भारत के निम्न जिलों में कौन सा जिला सबसे बड़ा है? तो लेह है, कच्छ है, जैसलमेर है, बाड़मेर। तो कच्छ है दोस्तों। ठीक है, सोनभद्र जिले को स्पर्श करता है दो राज्य की सीमाएं, तीन राज्य की सीमाएं, चार राज्य की सीमाएं, पांच राज्यों की सीमाएं। तो चार राज्यों की सीमाएं सोनभद्र को टच करता है दोस्तों। चार दक्षिण राज्य आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु में कौन सा सबसे अधिक भारतीय राज्यों के साथ सीमावर्ती है? तो अगला देखिए दोस्तों, केवल आंध्र प्रदेश, केवल कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक में से प्रत्येक, तमिलनाडु और केरल राज्य में प्रत्येक। तो इसमें कौन सही है दोस्तों? आंध्र प्रदेश और कर्नाटक में से प्रत्येक है।
निम्नलिखित राज्यों में के समूह में से कौन सा एक तेलंगाना राज्य की सीमा बनाती है दोस्तों? तो देखिए आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक प्रदेश, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, झारखंड, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, महाराष्ट्र। तो इसमें क्या सही है दोस्तों? आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ दोस्तों। निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो त्रिपुरा, अगरतला, मणिपुर, आइजोल, नागालैंड, कोहिमा, अरुणाचल प्रदेश, ईटानगर दोस्तों। तो दोस्तों देखिए इसमें क्या सही नहीं है दोस्तों? मणिपुर और आइजोल। गुजरात की राजधानी कौन सी है? गोधरा, बड़ौदा, गांधीनगर, अहमदाबाद। तो क्या है दोस्तों? गांधीनगर है। अगला देखिए दोस्तों, राजस्थान की राजधानी क्या है दोस्तों? जयपुर, उदयपुर, जोधपुर, अजमेर। तो राजस्थान की राजधानी क्या है दोस्तों? जयपुर है। ईटानगर किस राज्य की राजधानी है? मिजोरम, पुडुचेरी, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश। किसकी राजधानी है? अरुणाचल प्रदेश की। भारत के उनतीसवें राज्य की राजधानी क्या है? हैदराबाद, विशाखापट्टनम, पणजी, सिलवासा। तो हैदराबाद है दोस्तों। और निम्नलिखित में से कौन से सुमेलित है दोस्तों? असम, शिलोंग, मेघालय, कोहिमा, मिजोरम, आइजोल, नागालैंड, गुवाहाटी। तो इसमें मिजोरम, आइजोल। असम की राजधानी क्या है दोस्तों? दिसपुर है। मेघालय की राजधानी क्या है? शिलोंग। फिर इसके बाद मिजोरम की राजधानी आइजोल और नागालैंड की राजधानी क्या है? कोहिमा है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन से एक सुमेलित रा, राजधानी नगर नहीं है दोस्तों? तो देखिए चंडीगढ़, भुवनेश्वर, बंगलुरु और गांधीनगर। तो इसमें से कौन सा नहीं है दोस्तों? बंगलुरु है। अगला देखिए दोस्तों, ये क्रम लगाने के लिए आया दोस्तों। तो देखिए भारत का कौन सा राज्य अधिकतम राज्य सीमा को छूता है दोस्तों? तो उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश। ठीक है दोस्तों, मध्य प्रदेश किस राज्य की सीमा नहीं छूता है दोस्तों? राजस्थान, गुजरात, झारखंड, महाराष्ट्र। तो दोस्तों झारखंड। भारत के संदर्भ में छत्तीसगढ़ किस भू भू भूकृतिक प्रदेश के अंतर्गत आता है? उत्तरी मैदान, प्रायद्वीपीय उच्च भूमि, तटीय मैदान, उत्तरी पर्वत। तो प्रायद्वीपीय भारत। अब देखिए केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं? आठ। इसके एमसीक्यू करा दे रहे हैं दोस्तों। तो देखिए भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी है दोस्तों? पाँच, सात, नौ, ग्यारह। तो इसमें सात दिया है दोस्तों, लेकिन वर्तमान में कितने हो गए हैं? आठ हो गए हैं दोस्तों। आठ याद रखिएगा दोस्तों आप लोग, ठीक है। अगला देखिए, भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य कौन है? दिल्ली है। कौन है दोस्तों? दिल्ली। भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन है? लक्षद्वीप है। भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन है? लक्षद्वीप है दोस्तों। और पुदुचेरी का क्षेत्र विभाजित किया गया है दोस्तों तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र राज्यों में, तमिलनाडु, कर्नाटक एवं केरल राज्यों में, तमिलनाडु, केरल और आंध्र प्रदेश राज्यों में, तमिलनाडु, कर्नाटक एवं गोवा राज्यों में। तो कौन सा सही है दोस्तों? तमिलनाडु, केरल और आंध्र प्रदेश राज्यों में। निम्न में निम्न में से एक केंद्र शासित क्षेत्र नहीं है दोस्तों, त्रिपुरा, दमनदीप, लक्षद्वीप, पांडिचेरी। तो इसमें क्या नहीं है दोस्तों? त्रिपुरा नहीं है। ठीक है दोस्तों, अगला देखिए दोस्तों, सिलवासा की राजधानी क्या है दोस्तों? दमनदीप, दादर नगर हवेली, लक्षद्वीप और अरुणाचल प्रदेश। तो दादर, दादरा, दादरा एवं नागर हवेली है। निम्नलिखित नागर नहीं नगर हवेली। निम्नलिखित में से कौन सा केंद्र शासित प्रदेश नहीं है दोस्तों? गोवा, लक्षद्वीप, दाद, दादरा और नगर हवेली, चंडीगढ़, तो गोवा नहीं है दोस्तों। देश के किस राज्य का राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में शामिल नहीं है दोस्तों? दिल्ली, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश को नहीं किया गया दोस्तों। तो दोस्तों ये देखिए आप लोग का राज्य और राजधानी और केंद्र शासित प्रदेश हो गया है दोस्तों। घटना चक्र की जो सीरीज चल रही है समान भूगोल का दोस्तों, ये एक प्रॉपर डेली चलेगी दोस्तों, और मेरा वीडियो डेली आएगा आप लोगों के लिए, इसलिए दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और लाइक करिए दोस्तों। धन्यवाद।